Let's do question number 9th of exercise 6A, that is coordinate geometry. Question number 9th is find points on the x-axis. हमें points निकालने हैं x-axis पे, each of which is at a distance of 10 units from the point, जो कि distance कितनी distance पे हो, 10 units के distance पे हो, कहाँ से, point A से। Point A है 11 and minus 8। हमारा point A दे रखा है, पॉइंट ए दे रखा है हमारा 11 एंड माइनस एट, और वो कह रहा था कि 10 यूनिट्स का डिस्टेंस है जो हम पॉइंट एक्स एक्सिस पे देखेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी हम एक्स एक्सिस पे पॉइंट देखते थे तो हमारा ये मान लीजिए कोई भी पॉइंट है तो हमारा y ज़ीरो होता था इस पॉइंट पे, राइट। लाइक अगर मैंने कहा हमें प्लॉट करना है x टू हो और y ज़ीरो हो, तो कहाँ प्लॉट करेंगे, x टू यहाँ जाएगा और y ज़ीरो यहाँ आएगा, तो यहाँ पॉइंट मार्क करते थे। अब ये पॉइंट पता नहीं है कि ये टू है या थ्री है, तो हमने इसको x मान लिया और y हमारा ज़ीरो हो गया और ये पॉइंट P माना। तो let the point is P, जो कि है x and ज़ीरो। अब PA का डिस्टेंस कितना दे रखा है, दैट is 10 units दे रखा है। यही कह रहा था हमें x axis पे point, find point on x axis, हमें पॉइंट लगाना है x axis पे जिसका डिस्टेंस है 10 यूनिट्स फ्रॉम ए, राइट। अब कैसे करेंगे हम, डिस्टेंस कैसे निकालते थे, डिस्टेंस का फॉर्मूला होता था PA का डिस्टेंस निकालना, उसका फॉर्मूला होता था square root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, राइट। अब एक्स टू क्या है, एक्स वन क्या है, वाई टू क्या है, वाई वन क्या है, या तो आप ए पॉइंट को एक्स वन वाई वन और पी पॉइंट को एक्स टू वाई टू मान लीजिए, या पी टू पी पॉइंट को एक्स वन वाई वन और ए पॉइंट को एक्स टू वाई टू मान लीजिए, कुछ भी मान सकते हैं किसी को। तो मैंने पॉइंट ए को मतलब 11 को एक्स वन माना, मैं यहाँ लिख लेती हूँ, एक्स वन माना 11 को, वाई वन माना हमने माइनस एट को। इसी तरीके से एक्स टू क्या हो गया, पी के points that is x and y two हो गया हमारा ज़ीरो, राइट। अब ये वैल्यूज रख देते हैं। अब पी ए हमें पता है टेन आई स्क्वायर रूट x two कितना है, दैट is x, यहाँ से देखिएगा एक्स टू है एक्स, एक्स वन है इलेवन माइनस इलेवन का होल स्क्वायर प्लस वाई टू है हमारा ज़ीरो और वाई वन है माइनस एट, तो ज़ीरो माइनस माइनस एट का होल स्क्वायर। तो अब ये कितना आ गया, ten equals to square root देखिए a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला, तो ये होता है a square plus b square minus two a b plus, अब देखिए ज़ीरो में से माइनस होगा, minus minus plus eight, zero plus eight is eight, तो एट का होल स्क्वायर, राइट। तो ये कितना आ गया। अब देखिए यहाँ पे से हमें रूट हटाना है। क्यों रूट हटाना है, रूट में से वैल्यू क्यों नहीं निकल सकती, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी x की टर्म्स है, राइट। तो हमने क्या किया, स्क्वायरिंग, आप चाहें तो ऊपर भी कर सकते थे, मैं नीचे कर रही हूँ स्क्वायरिंग बोथ साइड। अब स्क्वायरिंग करने पे 10 का तो स्क्वायर हो जाएगा और जो राइट हैंड साइड पे रूट की वैल्यू है उसमें से रूट हट जाएगा, तो रूट के बिना रखेंगे सारी वैल्यूज। तो ये कितना है, एक्स स्क्वायर। देखिए एक्स का whole square is x square, 11 का स्क्वायर हमें पता है 121 होता है, तो प्लस 121 माइनस का 22x प्लस का 64। देखिए माइनस का 22x and eight eight ज़ा सिक्सटी फोर प्लस का। तो अब आगे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आगे 10 का square is 100 equals to x square minus twenty two x. अब देखिए 121 भी प्लस का है एंड 64 भी प्लस का है, तो आपस में ऐड हो जाएंगे, तो प्लस का कितना आ गया, यह आ गया 185। अब मैं 100 को लेफ्ट साइड से राइट हैंड साइड ले जाऊंगी, तो ये आ गया 0 equals to x square minus twenty two x, आगे plus one eighty five minus hundred, minus का हो गया 100 इधर आके, तो ये आ गया x square minus twenty two x. अब ये देखिए ये एक प्लस का एक माइनस का है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो गए, साइन बड़े वाले का लग गया, तो plus eighty five equals to zero. अब 85 को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो ये आया 85 एक्स स्क्वायर, राइट, प्लस का। अब इसके दो ऐसे फैक्टर्स की प्लस माइनस करके 22 आए, तो कैसे होगा, देखिए 85 को फैक्टर्स निकाले, फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो सेवनटीन एंड फाइव ट्वेंटी टू हो गया, तो seventeen x and five x दोनों माइनस के होंगे क्योंकि आपस में प्लस हो रहे हैं, सेम साइन लगेगा। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, x square minus seventeen x minus five x plus eighty five equals to zero. अब फर्स्ट टू टर्म में से एक्स कॉमन आया तो क्या बचा, x minus seventeen. Second two term में से माइनस फाइव कॉमन आया तो क्या बचा, X minus seventeen, minus बाहर कॉमन लगाया था तो अंदर की साइन चेंज हो गए। अब x minus सेवनटीन कॉमन आया तो क्या बचा, x minus five. तो हमारी x की टर्म क्या आ गई, x minus सेवनटीन को ज़ीरो के इक्वल रखा तो x आ गया सेवनटीन, और x minus five को ज़ीरो के इक्वल रखा तो x आ गया फाइव। तो द रिक्वायर्ड, हमें पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस निकालना था, तो the required point on x axis is क्या आएगा, या तो सेवनटीन एंड ज़ीरो आएगा एंड फाइव एंड ज़ीरो, ये दोनों पॉइंट आएंगे एक्स एक्सिस पे। Answer. Let's do question number tenth of exercise 6A, that is coordinate geometry. Question number tenth is find the point on the y axis. अब हमें y axis पे पॉइंट ढूंढने हैं which is equidistance from the points. हमारे जो कि पॉइंट इक्विडिस्टेंस है A से भी और B से भी। अब A के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं सिक्स फाइव एंड B के दे रखे हैं माइनस फोर एंड थ्री। चलिए अपने पॉइंट्स लिख लेते हैं सबसे पहले। तो हमारे पॉइंट ए दे रखा था हमें सिक्स एंड फाइव और बी दे रखा है हमें माइनस फोर एंड थ्री, और हमें बता रखा है कि जो वो पॉइंट है वो इक्विडिस्टेंस पे है दोनों पॉइंट से। तो और हमें वो जो पॉइंट है वो वाई एक्सिस पे ढूंढना है। देखिए अगर पॉइंट हमें वाई एक्सिस पे ढूंढना है तो हमारा वाई एक्सिस पे कब पॉइंट दिखेगा, जब हमारा y तो टू हो, y का पावर टू हो और x zero हो, राइट, तभी इस लाइन पे लाई करेगा। तो हमारा पॉइंट मान लेते हैं, let the point B P, P point है जो कि है ज़ीरो एंड वाई, क्योंकि ये टू जो हमने यहाँ पे टू माना है वो हमें पता नहीं है, तो हमने उसे वाई एक्सिस पे ढूंढना था तो हमने इसे वाई मान लिया। अब वो कह रहा है ए पॉइंट और बी पॉइंट दोनों इक्विडिस्टेंस पे है पी से, राइट, तो दोनों पॉइंट सेम डिस्टेंस पे है, तो हम ये कह सकते हैं कि P A equals to P B है, because both points are at equidistance, equidistance, right. तो अब PA equals to PB है, अब हमें पता है PA और PB हमने निकालेंगे तो अंडर रूट में आएगी, तो इस केस में हम क्या कर देते हैं, जब PA equal to PB है तो उसका स्क्वायरिंग भी इक्वल होगा, तो squaring बोथ साइड करी तो ये आ गया हमारा पी ए का square is equals to P B का स्क्वायर। अब जब मैं पी ए निकालूंगी उसकी वैल्यू रूट में आएगी x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो जब इसका स्क्वायर करूंगी तो ये रूट हट जाएगा, तो अब मैं सिर्फ ये वाला फॉर्मूला लिखूंगी। अब सेकंड थिंग, अब P को मैं एक्स वन वाई वन और A को एक्स टू वाई टू, इसी तरीके से PB के केस में P को एक्स वन वाई वन और B को y x two y two मान रही हूँ। तो देखिए PA के केस में हमने एक्स वन यहाँ पे लिख रही हूँ साइड में, PA के केस में एक्स वन माना मैंने ज़ीरो को और वाई वन माना मैंने y को और एक्स टू माना सिक्स को और वाई टू माना फाइव को। इसी तरीके से PB के केस में अब बी पॉइंट लेना है, हमारा एक्स वन रहा ज़ीरो, वाई वन रहा y और एक्स टू रहा minus four and Y two रहा थ्री। इसका कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। अब देखिए, अब direct x two minus x one, यहाँ पे पी ए है तो ये वाली terms x two minus x one, तो ब्रैकेट में सिक्स माइनस ज़ीरो का whole square plus y two, y two है फाइव माइनस वाई वन, तो फाइव माइनस वाई का होल स्क्वायर इक्वल्स टू, अब पी बी का फॉर्मूला लगना है तो पी बी में एक्स टू है माइनस फोर माइनस ज़ीरो, तो माइनस फोर माइनस ज़ीरो का whole square plus y two है थ्री माइनस वाई का होल स्क्वायर, राइट। अब ब्रैकेट्स ओपन कर लीजिए, देखिए सिक्स में से ज़ीरो गया सिक्स, सिक्स का whole square is thirty six plus five minus y that is a minus b का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, right, equals to, अब देखिए माइनस फोर में से माइनस ज़ीरो गया, माइनस फोर ही आया, माइनस फोर का square that is minus minus plus four four ज़ा सिक्सटीन, तो ये आ गया सिक्सटीन प्लस, अब देखिए थ्री माइनस वाई है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two into a into b, ये आ गया। अब ब्रैकेट्स ओपन कर देते हैं तो ये आ गया हमारा थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, क्योंकि फाइव का स्क्वायर इज ट्वेंटी फाइव, यहाँ लिख रही हूँ थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, आगे देखिए plus y square minus ten y, plus y square minus ten y equals to sixteen plus nine plus y square, sixteen plus nine plus y square minus six y, minus six y. अब y की टर्म्स एक साइड और कांस्टेंट टर्म्स एक साइड, तो देखिए यहाँ पे ये दोनों लेफ्ट कर दूंगी लेफ्ट साइड पे और ये दोनों इधर ले आऊँगी, तो ये आया y square minus ten y और उधर से y square आया तो माइनस का हो गया, साइन चेंज हो जाएंगे, और सिक्स वाई प्लस का हो गया, equals to sixteen plus nine as it is, thirty six minus का हो गया और ट्वेंटी फाइव माइनस का हो गया। तो ये कितना आ गया, देखिए वाई स्क्वायर एक प्लस का था एक माइनस का था, कैंसिल हो गया। अब टेन वाई माइनस का है, सिक्स वाई प्लस का है, तो आप उसमें सब्ट्रैक्ट हो गया, साइन बड़े वाले का लग गया, इक्वल्स टू, आप देखिए sixteen plus nine is, sixteen plus nine is twenty five minus thirty six minus twenty five, तो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव एक प्लस का एक माइनस का कैंसिल हो गया, तो ये आ गया minus four y equals to minus thirty six, minus minus cancel हो गया, तो y आ गया हमारा थर्टी सिक्स अपॉन फोर, तो फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो y कितना आ गया हमारा नाइन, तो हमारा पॉइंट कितना आ गया, the required point is zero and nine, y की जगह नाइन लिख दिया, is the answer.